ब्रेक के बाद स्वागत है आपका सत्ता संग्राम में। स्टूडियो में स्वागत कर लेती हूँ मेरे वरिष्ठ सहयोगी नीरज मेहरा और मेरे सहयोगी संयोग जैन का। आप दोनों बड़ी करीबी से काफी लंबे समय से राजनीति को देख रहे हैं। इस समय हम बात कर रहे हैं उन 12 सीटों की। मैं थोड़ा सा आपसे पूछना चाहूंगी जिनके लिए मतदान हो रहा है। पहले मैं दर्शकों को बता दूं कि मतदान का दिन है आज। पूरे देश में 5वें चरण का मतदान हो रहा है। 7 राज्यों की 51 सीटों के लिए मतदान हो रहा है। राजस्थान में मतदान की गति अच्छी है, हालांकि थोड़ा गर्मी अब दिन का समय है तो थोड़ी सी डाउन आई है, लेकिन फिर भी अगर आप अभी तक घर से बाहर नहीं निकले हैं, सारे काम छोड़कर 2 मिनट का समय निकालिए और मतदान देने जरूर जाइए। एक बार मैं आप लोगों से पास आऊंगी, उससे पहले एक खबर मैं अपने दर्शकों को बताना चाहती हूं कि Jaipur में उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने जालूपुरा के विप्र गौर स्कूल पहुंचकर मतदान किया। इस दौरान पायलट ने मतदाताओं से अधिक से अधिक मतदान करने की अपील की। A1TV से खास बातचीत में पायलट ने कहा कि congress मुद्दों के आधार पर चुनाव लड़ रही है। इस दौरान पायलट ने से खास बातचीत की हमारे संवाददाता दिनेश कसाना ने।
दूसरे चरण का मतदान जारी है। हमारे साथ हैं पीसीसी चीफ और प्रदेश के उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट। सर, लगातार प्रदेश का मतदान, दूसरे चरण का मतदान जारी है। अभी तक की स्थिति देखें तो 32-33% मतदान हुआ है। मतदान बहुत स्लो चल रहा है। क्या मतदाताओं से अपील?
नहीं, मुझे खुशी है कि मतदान पहले से ज़्यादा हो रहा है। इतनी भीषण गर्मी है फिर भी लोग आके अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। ये एक शुभ संकेत है। नौजवान लोग पहली बार जो मत डाल रहे हैं वो आके इस लोकतंत्र के पर्व में भागीदार बन रहे हैं। ये अच्छा एक भविष्य के लिए मैं समझता हूँ परिपाटी है। 12 सीटों का चुनाव आज है, 13 पहले हो चुका है। congress पार्टी को बेहतर बढ़त मिलेगी। हमारी सरकार का जो कार्यकाल है जनता उस पर अपना वर्डिक्ट देगी और मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारा मिशन 25 है उसको हम पूरा करेंगे।
प्रदेश में विधानसभा चुनाव हुए, आपके नेतृत्व में प्रदेश में congress की सरकार बनी। मिशन 25 को लेकर आप फिर आप लोकसभा चुनाव में निकले हैं। प्रदेश में आपने लगातार कैंपेनिंग की है, कितनी उम्मीद प्रदेश की जनता से?
पब्लिक को हमने देखो, जो हमें विधानसभा चुनाव में हमें आशीर्वाद मिला उसके बाद हमने लगातार काम किए हैं। ऋण माफी हो, पेंशन हो, रोजगारी भत्ता हो, फसल खरीद हो, पानी के बिलों की बात हो, सब जगह जितना हो सका हमने किया है। इसलिए जो रिस्पॉन्स है, जो फीडबैक है वो पॉजिटिव है और भाजपा के 5 साल के कार्यकाल को जनता देख चुकी है। जुमले दिए हैं, अब वो बुरी तरह बेनकाब हो चुके हैं। इसलिए मुझे लगता है कि हम भारी बहुमत के साथ चुनाव जीतेंगे।
bjp राष्ट्रवाद पे सवार है, congress न्याय योजना पे सवार है। न्याय योजना राहुल गांधी लेकर आए हैं, कितनी कारगर साबित होगी जनता के लिए और कितना अप्रिशिएट जनता कर रही है?
ये गेम चेंजर है ना, उसका कोई जवाब bjp के पास नहीं, उसका कोई तोड़ नहीं है। उन्होंने पैसे दिए 10-15 लोगों को, 3 लाख करोड़ रुपए लेके भाग गए लोग। और जो सबसे गरीब तबका है 25 करोड़ लोग, उनको हम देना चाहते हैं। तो मध्यम वर्ग की मदद करना, गरीबों की मदद करना, किसान नौजवानों को समृद्ध देखना, ये congress का एक विजन है। और मैनिफेस्टो ही सब कुछ बताता है। bjp का वही मुद्दा है, मंदिर, मस्जिद, हिंदू मुसलमान, विकास, निवेश, रोजगार, कारखाने लगें, नौजवानों को आगे बढ़ने का मौका मिले, इस पर हमारी पार्टी कमिटेड है।
चुनाव की बात की जाए कैंपेनिंग में तो लगातार प्रधानमंत्री परिवारवाद को लेकर congress पर हावी रहे हैं कि जो congress में वंशवाद की राजनीति है उसको खत्म करने के लिए प्रधानमंत्री जनता के बीच जा रहे हैं।
तो प्रधानमंत्री जी को वंशवाद नहीं दिखता है जब vasundhara जी के पुत्र चुनाव लड़ते हैं, या रमन सिंह जी के बेटे सांसद रहे, या उद्धव ठाकरे जी और उनके बेटे राजनीति करते हैं। तो ये वंशवाद का आरोप लगाना औरों के ऊपर पूरी तरह कामयाब हो।
25 में congress का तो ये थे प्रदेश के उप मुख्यमंत्री और प्रदेश congress के अध्यक्ष सचिन पायलट। लगातार मिशन 25 को लेकर कैंपेनिंग की है और जनता के बीच गए हैं और पूरी उम्मीद के साथ कह रहे हैं कि मिशन 25 में congress कामयाब होगी। वीडियो जर्नलिस्ट रामकिशन सैनी के साथ दिनेश कसाना, A1TV, Jaipur.
चलिए, सचिन पायलट थे जो बड़ा आश्वस्त नजर आ रहे थे। आप क्या कहेंगे संयोग जी और नीरज जी?
जी राखी, देखिए राखी जी, सचिन पायलट और Ashok Gaholt को लगातार हम सुनते आ रहे हैं विधानसभा चुनाव के बाद में कि मिशन 25 को अब अचीव करना उनके लिए एक सबसे बड़ा टारगेट है।
जी
हम इस बात को कतई नहीं भूल सकते कि पिछली बार जब vasundhara जी चुनाव जीती और उसके बाद में 25 के 25 सांसद जब जीत करके यहाँ से दिल्ली की सरकार बनाने के लिए गए तो वो एक बहुत बड़ा टारगेट अचीव किया था modi लहर ने भी और modi सरकार ने, vasundhara सरकार ने। तो निश्चित तौर पर एक बहुत बड़ा टारगेट Ashok Gaholt और सचिन पायलट दोनों के लिए है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीटें यहाँ से जीत करके सांसद जाएं और राहुल गांधी को सशक्त और congress को मजबूत बनाने की कोशिश करें। तो निश्चित तौर पर congress के दोनों ही लीडर्स के ऊपर एक बहुत बड़ा एक वजन है, जोर है कि इनको कैसे ज़्यादा से ज़्यादा सांसदों को जिताना है। वहीं दूसरी ओर देखते हैं तो vasundhara जी का कोई खास रोल इस पूरे चुनाव के अंदर नज़र नहीं आया। अब चूंकि मतदान आधे से ज़्यादा समय गुजर चुका है मतदान का, तो हम हमारे दर्शकों के साथ में अब पूरी बात खुल करके कर सकते हैं कि किस नेता का रोल कितना रहा है इन विधानसभा लोकसभा चुनाव में। तो निश्चित तौर पर एक तरफ modi हैं जो पूरी तरीके से चुनाव की कमान संभाल करके बैठे हैं, प्रदेश नेतृत्व कहीं नजर नहीं आ रहा है। वहीं राहुल गांधी लगातार यहाँ पर दौरे करते रहे हैं, उनके साथ साथ Ashok Gaholt ने बहुत हवाई यात्राएं यहाँ पर करी हैं, सचिन पायलट उनके साथ कंधे से कंधा मिला करके चुनाव के अभियान के अंदर लगे रहे हैं। तो निश्चित तौर पर congress के अंदर काफ़ी कहीं ना कहीं जगह पर ये देखने को मिला है कि congress संगठित होकर के चुनाव लड़ने की कोशिश कर रही है। पर आने वाला वक्त बताएगा जब रिजल्ट निकल करके आएंगे कि congress के लोग किस तरीके से चुनाव लड़े और क्या मैंडेट लोगों ने उनको दिया है। पर निश्चित तौर पर Ashok Gaholt और सचिन पायलट ने बहुत मेहनत करी है इन चुनाव के अंदर नतीजा बताएंगे, आगे वाले परिणाम कि जनता इनकी मेहनत से कितनी संतुष्ट हुई है। जी नीरज।
बिल्कुल राखी, सबसे बड़ी बात है कि congress पार्टी के लिए राजस्थान में खोने के लिए कुछ नहीं है, क्योंकि पिछली बार जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी 25 सीटों पर जीत दर्ज करके आई थी और उपचुनाव में congress पार्टी ने 2 सीटों पर जीत दर्ज की है, तो उसके बाद यूँ कह सकते हैं कि congress पार्टी के पास पाने के लिए सब कुछ है और खोने के लिए कुछ भी नहीं है।
जी,
लेकिन क्योंकि राजस्थान में सरकार फिलहाल congress पार्टी की है और राजस्थान का मिजाज ऐसा रहा है कि जब जब राजस्थान में सरकार जिस पार्टी की होती है, लोकसभा चुनाव में भी ज़्यादातर सीटें
उसी को फायदा मिलता है
बढ़त
उसी को फायदा मिलता है,
जी,
उसी को मिलती है,
बढ़त उसी को मिलती है।
बढ़त मिलती है जी।
और congress पार्टी के नेताओं ने जिस तरह से संयोग भाई ने कहा कि मुख्यमंत्री Ashok Gaholt जी ने, सचिन पायलट ने जिस रफ्तार में मेहनत की है, लगभग 275 सभाएं दोनों ने की है, मतलब आप समझ सकते हैं कि कितना मेहनत उन लोगों ने की है। भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने भी।
मेहनत की है नीरज जी, लेकिन साथ साथ मैं ये भी कहूंगी जो देश में मुझे लगता है केंद्र के बाद अकेले मुख्यमंत्री Ashok Gaholt ऐसे नेता थे जिन्होंने सीधा modi पर वार किया। हर सभा में हर बार जो उनका निशाना होते थे वो modi जी होते थे और किसी जगह जी ऐसा नहीं था जी।
यही कारण है कि पीएम modi ने भी सभाओं में, जितने भी राजस्थान में सभाएं हुई है, उनके निशाने पर राहुल गांधी के बाद यदि कोई दूसरे नेता थे तो वो अशोक गहलोत ही
Ashok Gaholt.
Ashok Gaholt थे जी।
थे। तो यूं कह सकते हैं कि राजस्थान में modi वर्सेस गहलोत का मामला चला।
जी।
और ये जो चुनाव है राजस्थान में, कम से कम मुख्यमंत्री जी की ऐसी कोई सभा नहीं रही, ऐसी कोई मीटिंग नहीं रही, ऐसा कोई मेरे पास भी जो भी समाचार आए हैं उनमें ज़्यादातर गहलोत के निशाने पर पीएम modi ही रहे हैं।
जी जी
नीरज जी, एक बात मैं आपकी आगे से जोड़ना चाहूँगा,
तो
जी
जब गुजरात का जो विधानसभा का चुनाव हुआ था तो Ashok Gaholt ने वहां पर जाकर के पूरे गुजरात के चुनाव का नेतृत्व संभाला था congress की तरफ से, और निश्चित तौर पर भले ही congress वहां पर सरकार नहीं बना पाई हो, पर इतना बुरा पूरी उपस्थिति वहां पर दर्ज कराई।
जी। उपस्थिति बड़ी अच्छी दर्ज कराई थी उन्होंने अपनी, बिल्कुल बहुत अच्छे, बहुत बहुत अच्छे तरीके से
तो इस हिसाब से नरेंद्र modi को भी मालूम है कि Ashok Gaholt जनता से जुड़े हुए आदमी हैं, जमहूरियत को अच्छी तरह समझते हैं, लोकतंत्र को जानते हैं, किस तरीके से लोगों को आकर्षित किया जाता है। तो निश्चित तौर पर नरेंद्र modi के लिए बहुत बड़ा टारगेट था Ashok Gaholt. उनके बेटे वैभव गहलोत चुनाव लड़ रहे थे जोधपुर से, वहां आकर के उन्होंने कई तंज उनके ऊपर करे, Ashok Gaholt ने उसका जवाब भी दिया।
जी।
तो निश्चित तौर पर आपका बिल्कुल कहना सही है कि राजस्थान में लड़ाई congress वर्सेस, माफ कीजिएगा, नरेंद्र modi वर्सेस Ashok Gaholt ही नजर आई पूरी की पूरी
जी
बिल्कुल देखिए, जिस तरह से पीएम modi को जब गुजरात चुनाव थे तो उनको कहना पड़ा कि राजस्थान का एक आदमी, जिनको मुख्यमंत्री Ashok Gaholt को बाहरी बताया उन्होंने चुनाव के दौरान, नर्मदा का पानी चुरा कर राजस्थान लेके जा रहा है, उनको गुजरात में कहना पड़ा, उनको अपनी जाति के आधार पर वोट मांगने पड़े, उनको कई सभाओं में रोना पड़ा।
तरीके से।
जी।
तो यही कारण था कि जब वो जोधपुर आते हैं तो उन्होंने सीधा सीधा मुख्यमंत्री Ashok Gaholt पर निशाना साधा और फिर उन्होंने वैभव गहलोत को लेकर काफ़ी गहलोत को खरी खरी बातें कही।
जी।
और उसके बाद जो गहलोत ने कहा, गहलोत ने भी कहा कि यही व्यक्ति है जो राजस्थान के हिस्से का पानी गुजरात में रोक रखे हैं।
जी।
और कहीं ना कहीं जो दो बड़े नेताओं के बीच में, यानी कि राजस्थान में <laughs> modi वर्सेस गहलोत हुआ कई जगह पर, और दोनों चुनाव में जो भाषण है, भाषणों में जिस तरह से दोनों नेताओं ने एक दूसरे पर तंज कसे हैं उसको जनता ने सुना है। मुख्यमंत्री Ashok Gaholt ने जहां देश बचाओ, लोकतंत्र बचाओ और संविधान बचाओ के नाम पर वोट मांगे हैं, वहीं modi जी ने राष्ट्रवाद, सेना और बिल्कुल विकास के नाम पर वोट मांगे, आतंकवाद,
आतंकवाद, पाकिस्तान,
जी।
पाकिस्तान के नाम पर वोट मांगे।
चलिए
तो राजस्थान में चुनाव आते आते कई मुद्दों पर, फिर यहाँ पर जो आपने देखा होगा लास्ट में जो सभाएं हुई है modi जी की, उसमें फिर राष्ट्रवाद का मुद्दा फिर चला, सेना के नाम पर उन्होंने वोट मांगे। तो कहीं ना कहीं दोनों के बीच तंज चलता रहा। लेकिन प्रदेश की जनता बहुत समझदार है राखी जी, उनको भी सोचना है कि कहाँ विकास होगा, कैसे विकास होगा और किसके साथ चलने में फायदा है। अंडर करंट आप कह सकते हैं, भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने जैसे माना कि उनको लग रहा है कि modi लहर का असर है और यही कारण है कि मतदान प्रतिशत बढ़ रहा है।
जी
वहीं congress पार्टी के लोगों को लग रहा है कि नहीं, ये congress के पक्ष में अंडर करंट है, लेकिन वाकई में ये बात तो मतदाता ही जानता है कि वाकई में जा कहाँ रहा है वो।
देखिए इसमें कोई दोहराई नहीं है नीरज जी, राखी जी, हम लोग समय समय पर अलग अलग विधानसभा क्षेत्र, लोकसभा क्षेत्र में जाकर के लोगों से मिले भी, बातचीत भी करी। कुछ दिनों पहले भी हम हमारे दर्शकों से रूबरू हुए थे इस मसले पर। लोगों में अंडर करंट जरूर है, पर जनता बहुत साइलेंट है। जनता अभी अपना मूड किसी कीमत पर बताने को तैयार नहीं है कि वो वोट का डायरेक्शन किस तरफ दे रही है। कहीं नजर आता है bjp को प्लस है, कहीं नजर आता है congress को प्लस है। तो आप मान करके चलें कि जो नीरज जी ने बात फरमाई है कि जनता आज के वक्त में अपना मैंडेट जब सुनाएगी तो वो हो सकता है ऐसे परिणाम आए जिसके बारे में आप और हम सोच नहीं सकते हैं।
जी जी संयोग, मैंने अभी कुछ देर पहले भी बात कही थी, मैं भी कई मतदान केंद्रों पे गई, मैं भी वोट
बिल्कुल,
जी
डालने गई, तो जो नजर आता था पहले कि पार्टी के कार्यकर्ता लोगों को लेकर आते थे घरों से निकाल के कि आपको मतदान करने जाना है, इस बार वो नजारा नहीं है। इस बार मतदाता खुद जागरूक है, वो अपना वोट डालने के लिए तत्पर है, और वो कहाँ डाल रहा है, किसको डाल रहा है, और वो किसी से कुछ बात भी नहीं कर रहा।
शायद आप देखिए यही एक वजह राखी जी की पिछली मर्तबा हम एज अ जर्नलिस्ट बात कर रहे हैं, एक बहुत बड़ा अंडर करंट आया कि congress राजस्थान में 150 सीटें प्लस जाएंगी।
जी जी
कई news चैनल्स ने अपना रेफरेंडम दिया, अपना सर्वे करके बताया कि ये सीटें क्रॉस कर जाएंगी, पर आप देखिए परिणाम क्या निकल करके आए।
जी
परिणाम वो निकल करके आए कि जो हम सोच नहीं सकते थे कई हद तक कि बिल्कुल दहलीज पर आकर के congress रुक जाएगी।
जी
वेव कही जा रही थी कि congress की पूरी तरह से वेव है, पूरी तरीके से congress सत्ता पर काबिज होगी और बहुत बड़े मार्जिन के साथ में काबिज होगी।
लेकिन मैं सही बताना चाहूँगा दर्शकों को कि जो आंकड़ा,
जी
जी
जो अंतर पिछले बार लोकसभा चुनाव के दौरान जो लोकसभा उम्मीदवारों का रहा है, लाखों में रहा है। Jaipur की बात करें 5.5 लाख से जीते रामचंद्र बोहरा जी, ये अंतर इस बार इतना नहीं रहने वाला है क्योंकि ये पटने वाला है। इसी तरह से 3.5 लाख से राज्यवर्धन सिंह राठौड़, कोई सा भी सांसद ऐसा नहीं रहा जिसका चुनाव वो मार्जिन वोटों जीता हो। इस बार ये क्योंकि ऐसा लगता है, ऐसा नहीं लगता, पहले दिन से जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने पूरी फील्डिंग की है, उन्होंने कमजोर किसी सीट को नहीं आंका। Jaipur भारतीय जनता पार्टी का गढ़ रहा है, उसके बावजूद bjp का गढ़ होने के बावजूद, सबसे ज्यादा चुनाव जीतने के बावजूद भारतीय जनता पार्टी ने पीएम modi की सभा के बावजूद
सर, उनकी एक पैरेलल बॉडी काम कर रही थी पूरे चुनाव के अंदर।
जी, रोड शो भी करवाया यहाँ पर।
vasundhara राजे का रोड शो किया, सनी देओल को Jaipur आना पड़ा।
जी
तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को भी इस बात का डर था और उसने कमी नहीं छोड़ी है। एक पार्टी के नाते, सजग पार्टी के नाते उन्होंने पूरी मेहनत की है। congress पार्टी ने भी कमी नहीं छोड़ी है। लेकिन
पर नीरज जी, मैं एक बात आपसे जानना चाहूंगा, आप भारतीय जनता पार्टी को और सरकार को काफी लंबे समय से कवर करते आ रहे हैं, आखिर ये क्या वजह थी? आपने अभी फरमाया कि vasundhara जी का रोड शो कराया Jaipur के अंदर, बिल्कुल सही बात है, पर बिल्कुल एंड वक्त पर आकर के Jaipur के अंदर उनको लाया गया, प्रदेश के अंदर वो पूरी तरह से नादारत थी।
नहीं, ऐसी बात नहीं, सही काफी जगह उन्होंने सभाएं की हैं, काफी
ओम प्रकाश नहीं जगह से, पर जिस तरह से एक
नहीं,
सभाएं की हैं उन्होंने, ऐसी बात नहीं है।
एक्टिव रोल, क्योंकि निर्वर्तमान मुख्यमंत्री होने के नाते
देखिए संयोग भाई, देखिए संयोग जी, मैं बताना चाहूंगा आपको,
जी
ओम प्रकाश माथुर के बारे में भी मैं जानना चाहूंगा। ओम प्रकाश माथुर राजस्थान के प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं, सीनियर लीडर माने जाते हैं, केंद्र के अंदर भी उनके सेंटर जो बॉडी है उसके अंदर उपाध्यक्ष आज की तारीख में,
जी
संयोग जी,
उनकी भी कोई बहुत बड़ी भूमिका नजर नहीं आई। तो कहीं ना कहीं नरेंद्र modi खुद के दम पर पूरा चुनाव लड़ना चाहते हैं,
जी, ये तो बिल्कुल
देखिए संयोग,
क्या वजह है आखिरकार?
बिल्कुल
सबसे बड़ी बात यह है कि जो विधानसभा चुनाव पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara राजे के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी ने लड़ा था, उस समय भी लोगों ने विरोध किया था कि इनके नेतृत्व को चेंज कर दिया जाए, इनका नेतृत्व परिवर्तन कर दिया जाए तो भारतीय जनता पार्टी को लाभ मिल सकता है। यही कारण रहा कि जो पूरी चुनाव कैंपेनिंग चली है लोकसभा चुनाव की, उसमें vasundhara राजे को पूरी चुनाव कैंपेनिंग से दूर रखा गया। उनका कई होर्डिंग पोस्टरों से उनका चेहरा नदारद किया गया, उनकी फोटो नदारद कर दी गई, ओम प्रकाश माथुर को दूर किया गया, क्योंकि उनको लग रहा था कि कहीं जो विधानसभा चुनावों का असर है,
कोई नाराजगी, इनके प्रति जो नाराजगी है वो कोई उसमें
उसका रिफ्लेक्शन कहीं
विधानसभा चुनाव
रिफ्लेक्शन इस चुनाव में नहीं
लोकसभा पर नहीं।
की नाराजगी लोकसभा चुनाव पर नहीं पड़ जाए।
आ जाए।
और यही कारण है कि मैं यही तो बताना चाह रहा हूं दर्शकों को कि जब नरेंद्र modi सभा में आ रहे हैं और उस सभा में उस जो है लोकसभा के प्रत्याशी भी मौजूद रहते हैं, उसके बावजूद उन प्रत्याशियों का नाम नहीं लेते। वो कहते हैं कि जो आप वोट दोगे वो सीधा modi को जाएगा। तो सीधी सी बात है कि
कमल पर बटन दबाएं, modi को
हाँ, ये modi को
कमल
जिताएं।
जी
पर वोट, तो सीधा सा गणित ये रहा कि उनको लग रहा था पूरे चुनाव की कमान उन्हीं के हाथ में थी, उनको संभालनी पड़ी। लेकिन क्योंकि रामचरण बोहरा ये जानते थे नरेंद्र modi की सभा होने के बावजूद यदि ये एक रोड शो vasundhara राजे निकाल लेगी तो Jaipur में एक माहौल बन जाएगा, क्योंकि पिछली बार भी रामचरण बोहरा के समर्थन में vasundhara राजे ने एक रोड शो निकाला था और रोड शो के बाद में उनको काफी उसका फायदा मिला था।
Jaipur में होना बहुत जरूरी है,
तो ये एक रणनीति के तहत, क्योंकि रोड शो आखिरी दिन ही किया जाता है और पहले उसको गुप्त भी रखा जाता है।
पूरा दमखम दिखाया जाता है उस दिन। जी
यही कारण है कि ज्योति खंडेलवाल ने भी रोड शो किया, लेकिन कोई बड़ा नेता नहीं था, क्योंकि इनको पहले जानकारी नहीं हो पाई या ये इस गलतफहमी में रहे कि अब पीएम modi की सभा हो चुकी है, vasundhara राजे आएगी नहीं और रोड शो की जरूरत नहीं पड़ेगी।
जी
लास्ट में उन्होंने रोड शो किया भी, लेकिन बड़े नेता के अभाव में रोड शो ज्यादा अच्छा नहीं हो पाया, फीका रहा।
जी, चलिए संयोग, मैं एक बात आपसे पूछना चाहती हूँ।
जी जी,
तो modi लहर है, सब कुछ है, सबको सारी चीजें पता है, लेकिन फिर भी राजस्थान में किन सीटों पे आपको congress मजबूत नजर आती है?
देखिए राखी जी, ये सवाल आपका है, बहुत वाजिब सवाल है, क्योंकि हम पॉलिटिकल एनालिसिस करके बैठे हैं और जनता, हमारे दर्शक ये जानना चाहेंगे निश्चित तौर पर कि
लेकिन बस संयोग, जब आप जवाब दें इस बात का ध्यान रखें, आज मतदान का दिन है, हम कोई भी प्रभावित करने वाली बात नहीं कहेंगे।
जी जी, मैं आपसे वही गुजारिश करना चाह रहा था। जी, मैं वही आपसे गुजारिश करना चाह रहा था कि अभी हम पूरी तरह से प्रो होकर के कोई बात हमारे से
जी जी
वो
नहीं कहें तो
जी,
ठीक भी नहीं, उचित भी नहीं है।
हाँ, क्योंकि अभी मतदान चल रहा है।
मतदान चल रहा है।
हाँ, और
जी
हमारी भूमिका एक तटस्थ नॉन बायस्ड,
हम मतदान को लेकर ही चर्चा करें ज़्यादा अच्छा रहेगा,
जी
जी, मेरा भी मानना यही है कि एक मतदान के मद्देनज़र 6 बजे तक मतदान हो रहा है, तो किसी ना किसी तरीके से कोई भी ओपिनियन, हालांकि मैं एक बात को कहने में आपको कहीं संकोच नहीं करूंगा कि जनता के ऊपर किसी भी ओपिनियन का कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, चाहे से नहीं चुनाव आयोग की जो भी नियम है, मैं बिल्कुल प्रसिद्ध, मैं एक वोटिंग के अलहदा, मैं एक जनता का एक जो एक माइंडसेट है वो एक गुजारिश करने की कोशिश कर रहा हूं कि जनता के ऊपर किसी भी ओपिनियन मेकर का कोई फर्क नहीं पड़ रहा है।
लेकिन फिर भी चुनाव आयोग इस बात पे संज्ञान ले सकता है। हाँ, वो संज्ञान ले सकता है। इसलिए
सोशल मीडिया पे किसी भी प्रकार के हजारों जुमले चल रहे हैं congress के समर्थन में, bjp के समर्थन में, उनके विरोध में, पर जनता अपना जो माइंडसेट है चुपचाप अपने जहन में दबा करके बैठी हुई है। शायद यही वजह है कि आप कोई भी आज के वक्त के अंदर एक बड़ा कोई सर्वे एजेंसी ये क्लेम नहीं कर पा रहा है कि कौन सी पार्टी कितनी सीटों को लेकर के चुनाव जीतेगी, कौन सरकार बना पाएगा, एनडीए बना पाएगा, यूपीए बना पाएगा, नहीं बना पाएगा।
जी, चलिए अपन ये बात कर सकते हैं कि इस बार आपको लगता है कि विकास कोई मुद्दा रहा पूरे चुनाव में?
देखिए राखी जी, सबसे बड़ी बात है कि विकास तो नदारद रहा। भारतीय जनता पार्टी ने विकास का कहीं नाम नहीं लिया कि हमने वो काम किया। जो चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशी हैं, जो लड़ चुके हैं, मौजूदा सांसद है, वो भी ये गिनाने में असफल रहे कि हमने ये विकास काम किया और अब मुझे ये विकास के लिए वोट चाहिए। तो ये चुनाव तो राष्ट्रीय मुद्दों पर रहा। वहीं कहीं पर congress पार्टी संविधान और लोकतंत्र बचाने के नाम पर वोट मांग रही थी, भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रवाद और सेना के नाम पर वोट मांग रही थी। उन्होंने ये नहीं कहा कि हम स्मार्ट सिटी बना देंगे, इतने दिनों में स्मार्ट सिटी बन जाएगा।
रोजगार की बात कोई बहुत ज्यादा उछली नहीं।
रोजगार के बाद, रोजगार को लेकर हालांकि congress पार्टी ने जरूर कहा कि
हालांकि फ्री बांटने की बात तो दोनों पार्टियों ने की, हम ये फ्री बांट, ये सबसे बड़ी बात, हम किसानों को ये देंगे, हम युवाओं को इतना भत्ता देंगे।
देखिए ये तो गलत परंपरा, ये भले ही राखी जी सबसे बड़ी बात है कि लोकतंत्र में यही सबसे बड़ी कमजोरी है कि हम फ्री देने की आदत डाल रहे हैं लोगों को।
जी
आने वाले समय में फिर क्या होगा कि हर आदमी उस गरीबी रेखा से ऊपर उभरने का कोशिश नहीं करेगा। जब उसको फ्री में सब कुछ मिलेगा तो वो काहे को मेहनत करेगा, क्यों मेहनत करेगा? तो हम एक नकारों की जो फौज इस देश में तैयार हो जाएगी।
जी
इसलिए राजनीतिक पार्टियां भले ही अपने वोट की साधने के लिए फ्री देने की बातें जरूर कर रही हो, अगर फ्री देना है राजनीतिक पार्टियों को, सरकारों को, तो चिकित्सा दे, स्वास्थ्य शिक्षा दे
शिक्षा दे, शिक्षा दे।
जी
और रोजगार दे। सबसे बड़ी बात तीन चीज की जरूरत है, सड़क, पानी, बिजली, ये तो देना ही है, लेकिन चिकित्सा की सुविधा राजस्थान में फिर भी निःशुल्क इलाज हो रहा है तो लोगों को राहत मिल रही है, लेकिन देश के कई राज्य ऐसे हैं राखी जी जहां पर लोग इलाज के अभाव में दम तोड़ देते हैं।
जी
तो क्यों नहीं भारत सरकार के स्तर पर एक फैसला हो कि पूरे देश में कोई भी कहीं भी बीमार होता है तो उसका इलाज फ्री होगा। ऐसी बातों की घोषणा क्यों नहीं करती राजनीतिक पार्टियां? क्यों नहीं राजनीतिक पार्टियां इस तरह के मंच पे आती है? लेकिन राजनीतिक पार्टियां क्या करेगी, 6,000 देंगे, 3,000 देंगे, 2,000 देंगे। तो आप ये जो राहत नहीं दे रहे हो, आप एक ऐसे लोगों की फौज तैयार कर रहे हो जिनको हराम के खाने की आदत पड़ जाएगी, फ्री का खाने की आदत पड़ जाएगी, और ये आने वाले समय में बहुत घातक सिद्ध होगा।
जी
तो राजनीतिक पार्टियों को सोचना होगा, अपनी रणनीति बदलनी होगी, क्योंकि इससे जो दूसरे लोग हैं उनमें भी निराशा का भाव आता है। उनको भी लगता है कि यार सरकार तो, क्योंकि जब लग रहा है कि 12,000 से कम जिसकी सैलरी होगी उसको तो 6,000 रुपये सरकार दे ही देगी, तो आदमी 12,000 से ऊपर कमाने की सोचेगा ही नहीं, और जो कमा रहा है तो उसको शायद शो नहीं करेगा, तो उसका भी असर ये पड़ेगा।
बिल्कुल सोचा फरमा रहे हो।
तो कहीं ना कहीं पार्टियों को ये सोचना चाहिए कि
पर आज के वक्त में डेमोक्रेसी के अंदर विनेबिलिटी क्राइटेरिया, जो पहले नेता दबी जबान से कहते थे कि चुनाव जीतने के लिए कुछ भी हथकंडे अपनाए जाएं, पर आज के वक्त में उस विनेबिलिटी क्राइटेरिया के नाम पर सब चीज़ों को कवर कर लेते हैं और साफ कहते हैं कि चुनाव जीतने के लिए कुछ भी करना पड़े सरकारें करेंगी, पॉलिटिकल पार्टियां करेंगी, जिसकी विस्तृत पूरी डिटेल के अंदर अभी नीरज जी ने इसकी व्याख्या करी कि आज सबको मालूम है कि इसके परिणाम क्या हो सकते हैं देश के लिए, पर चुनाव जीतने के लिए मेरे ख्याल से देश हित को साइड में रखते हुए इस तरीके के पॉलिटिकल पार्टियां काम कर रही हैं, जो कि आने वाले समय पे निश्चित तौर के ऊपर देश के लिए बहुत घातक साबित हो सकती है चीजें।
जी, चलिए, मतदान अच्छी गति से हो रहा है। पिछले चरण में भी 68.8% मतदान हुआ था, जो पिछले लोकसभा चुनाव के मुकाबले ज्यादा था। आज की भी हम बात करें तो मतदान की जो गति है वो संतोषजनक है। इससे आपको कितना आशान्वित नजर आते हैं आप लोग?
देखो राखी, सबसे बड़ी बात यह कि चुनाव में मतदान प्रतिशत लगातार बढ़ रहा है, और इसका सबसे बड़ा कारण जो है चुनाव आयोग के द्वारा समय समय पर चलाए गए अभियान है, सोशल मीडिया पर जो चल रही मुहिम है, मीडिया चैनल्स पर लगातार चलाई जा रही मुहिम है, और लोगों में जागरूकता भी है।
बहुत जागरूकता और यंगस्टर्स के अंदर नीरज जी आप और हम दोनों छात्र राजनीति से निकले हुए लोग हैं।
पहले यंगस्टर्स में वोट देने का चाव है, और
आप हम जानते हैं कि एक वक्त होता था जब यंगस्टर इसको या गृहिणियां इस पर्व को एक छुट्टी के तौर पर मानते थे
बिल्कुल
जी
कि आज छुट्टी है, रिलैक्स करेंगे, परिवार के साथ पिकनिक मनाएंगे। पर पिछले कुछ सालों से चीज देखने को मिली है कि मतदान के प्रति लोग, यंगस्टर्स, गृहिणियां, महिलाएं इतनी ज्यादा जागरूक हो गई हैं कि अगर कोई वोट नहीं डाल रहा होता है तो प्रेरित करते हैं कि आप घर से निकले और वोट डाल करके आए, जिसकी बानगी आज हमको कई केंद्रों पर नीरज जी देखने को मिली सुबह कि बुजुर्ग लोग इतनी तेज गर्मी, भीषण गर्मी होने के बावजूद निकले और वोट डाला।
बिल्कुल सही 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 भाई, अपन ने वो दौर भी देखा है जब लोगों को घर घर से निकालना पड़ता था, मतदान केंद्रों तक ले जाना पड़ता था, लेकिन अब गाड़ियां लगती थी राजनीतिक पार्टियों, अब कई केंद्रों पर जाके आए, न तो कहीं गाड़ियां लगी हुई है, न कोई घर से निकाल रहा, लोग स्वतः निकल रहे हैं।
जी, गाड़ियां लगती थी, पॉलिटिकल पार्टियां गाड़ियां लगाती थी, लोगों को घरों से निकाल के ला करके वोट डाल।
मतलब अब लोगों को अपने अधिकार का पता लग गया है कि उसे वो वोट देगा और उसका ये एक वोट है वो देश की तकदीर बदल सकता है।
और राजस्थान तो सबसे बड़ा उदाहरण है।
ये भावनाएं लोगों में घर कर गई है।
सीपी जोशी जी का एक जो उदाहरण है, एक वोट से चुनाव हारना, जो कि
एक वोट से हारा था। जी
और
मुख्यमंत्री के दावेदार थे।
जी
सबसे बड़ी बात यह कि जब महिलाएं, यदि मैं मेरी श्रीमती को कहूं कि आपको वहां वोट देना है, तो वो भी कहेगी नहीं, वोट देने का अधिकार मेरा है, मैं अपने हिसाब से दूंगी उसको देना।
यही मैं ओपिनियन डिसाइड करने वाली बात हमारे दर्शकों की निवेदन कर रहा हूं।
तो ये सबसे बड़ी बात है। पहले ये होता था कि एक कॉलोनी में एक नेताजी तय कर देते थे, पूरी कॉलोनी उसके अनुसार वोट करती थी।
जी
घर में घर के मुखिया ने तय कर दिया भाई इसको इस पार्टी को वोट देना है, तो पूरे परिवार उस मुखिया के पीछे जाते थे। आजकल एक परिवार में 4 जगह वोट जा सकता है, 4 विचार अलग अलग हो सकती है।
चार विचारधारा अलग हो सकती है, बिल्कुल।
वो जो ठेकेदार लोग बनते थे वो अब खत्म से हो गए।
तो
मैंने वही बात कही थी ना, लोग अपने आप जा रहे हैं, वो रेला नहीं जा रहा लोगों का, एक साथ होके नहीं जा रहे।
बिल्कुल राखी जी, सबसे बड़ी बात कही आपने, ठेकेदारी प्रथा खत्म हो गई है।
जी,
अब नेता किसी के बारे में ये दावा नहीं कर सकता कि इस कॉलोनी के, इस मोहल्ले के या इस बस्ती के या परिवार के वोट मेरे कहने से मिल सकते हैं।
कि मैं एक साथ डलवा दूंगा, मैं एक साथ डलवा दूंगा, जो पहले दावे होते थे।
बिल्कुल नहीं तो पहले क्या होता था कि एक कॉलोनी का ठेका एक नेताजी ने ले लिया कि इसमें 5000 वोट है भैया, देखिए इस पार्टी को मिलेंगे, और उसके लिए बाकायदा जो है खरीद फरोख्त होती थी वोटों की। तो इन तमाम चीजों पर अंकुश लगा है।
इसमें चुनाव आयोग को साधुवाद देना होगा कि उसकी वाकई में जो मुहिम है वो रंगलाई है, उनका जो प्रचार प्रसार है वो बहुत अच्छा है।
देखिए, निश्चित तौर पर चुनाव आयोग की सख्ती, उनकी सख्ती के कारण नेताओं के बीच में बैठा डर, ये इस चीज की बानगी है कि आज एक विजडम लेवल क्रिएट हुआ है जनता के बीच के अंदर।
शिक्षा का प्रसार भी आप कह सकते हैं राखी जी।
नहीं तो आप देखिए, आप पूरा चुनाव देखिए, कहीं पर हमको भोंपू नजर नहीं आए, कहीं पर
जी, बहुत ज्यादा पोस्टर नहीं नजर आए, पूरा शहर जो कंधा हो जाता था।
अनावश्यक तौर पर शहर नहीं अट जाते थे पोस्टरों से, भोंपू बसता रहता था, गली गली मोहल्ले मोहल्ले सभाएं होती थी।
बिल्कुल जी
पर आज मॉनिटरिंग चुनाव आयोग की इतनी जबरदस्त है कि मीडिया तक उससे अछूता नहीं है।
जी
नीरज जी जानते हैं, आप जानते हैं कि पेड news को लेकर के,
जी।
नहीं, अब तो चैन
कंटेंट को लेकर के चुनाव आयोग कितना सख्त है, तो आम जनता तो आप सोच सकते हैं कि किस तरीके से इस चीजों को लेती है, तो एक भरोसा
देखिए
हालांकि ये सब जो सारी
कायम हुआ है।
संयोग भाई, स्थानीय मीडिया में तो स्थानीय मीडिया में तो स्थानीय नेता नदारद हो गए,
चीजें हैं अब सोशल मीडिया के पास आ गई हैं, ये जो सारा प्रचार है। बिल्कुल
बिल्कुल नदारद हो चुके हैं।
वो मुझे लगता है वो जो सारी चीजें पहले ओपन में होती थी वो सब चीजें अब सोशल मीडिया पे आ गई हैं।
उनकी खबरें नदारद हो गई।
जो ज्यादा जो फोकस लोगों का हो गया वो सोशल मीडिया पे हो गया है।
देखिए, मैं राखी जी, एक नीरज जी, ये मेरा पर्सनल मत हो सकता है दर्शक इस बात से एग्री नहीं हो, पर एक रिव्यू जो मैंने देखा है, देखिए हिंदुस्तान में हर चीज जो होती है वो एक बार बड़े शिखर तक पहुंचती है बहुत तेजी
नहीं, नेताओं के पास आपसे
जी,
से, फिर वो धीरे धीरे पतन की ओर बढ़ती है। कहीं ना कहीं सोशल मीडिया भी अपनी क्रेडिबिलिटी अब खोता जा रहा है देश से, क्योंकि उसके पीछे कोई बेस नहीं है। आज हमारा चैनल है, हम हमारे चैनल से खबर प्रसारित कर रहे हैं, कोई अखबार प्रसारित कर रहा है, कोई, तो हमारे समाज के प्रति, हमारे दर्शकों के प्रति
तो हमारी जिम्मेदारी है।
एक जिम्मेदारी है।
हमारी एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
जी
पर सोशल मीडिया पे चला हुआ कोई भी कंटेंट, कई बार उसका इतना रिव्यू निकलता है, पर वो कंटेंट होता वीडियो कब का है, दिखाया कब जाता है, लोगों को इस तरीके से प्रेजेंट किया जाता है कि ना जाने ये क्या हो रहा है देश के अंदर, तो वो क्रेडिबिलिटी भी धीरे धीरे निश्चित तौर पर राखी जी कम होती जा रही है। शायद यही वजह है जो मैं आपको आग्रह कर रहा था कि ओपिनियन अब लोगों की बदलने लगी है, लोग खुद समझदार होने लगे, खुद अपने लेवल पे एनालाइसिस करने लगे और उस एनालिसिस के बेसिस के ऊपर अपना मत जाकर के डालने लगे हैं।
जी जी
सबसे एक बात और बता दूं दर्शकों को, जब से चुनाव आयोग की सख्ती हुई है, जो मीडिया के नाम पर जो कई लोग जो ठगी करते थे, कम से कम उस पर भी अंकुश लगा है।
और अब आपने देखा होगा आज मतदान है तो कितने प्रत्याशियों की खुद की पर्सनल वोट अपील नहीं छपी है, विज्ञापन नहीं छपे हैं, क्योंकि अब विज्ञापन देने से पहले जिला प्रशासन की, जिला निर्वाचन अधिकारी की अनुमति आवश्यकता है।
सबसे अनुमति लेनी पड़ती।
जी।
किसी टीवी चैनल पे अगर एक पट्टी भी चलाते तो जिला निर्वाचन अधिकारी की अनुमति जरूरी है। इन सब पचड़ों से बचने के लिए जो चुनाव लड़ने वाले नेता उन्होंने भी सोच लिया कि भैया चुनाव आयोग की सख्ती है, तो ये जो कहीं ना कहीं उनको भी बहुत ज़्यादा, उनका भी नेताओं के साथ भी, क्योंकि ज़्यादातर मैं कह सकता हूँ कि मीडिया भी बहुत ज़्यादा संख्या में था और हर आदमी विज्ञापन मांगना अपना अधिकार, क्योंकि उनको भी लगता है 5 साल का पर्व तो क्यों नहीं लिया जाए, क्यों नहीं मिलना चाहिए। और ये चुनाव आयोग की सख्ती के चलते अब कहीं ना कहीं प्रत्याशियों की बचत होने लगी। हालांकि मीडिया के लिए बुरी खबर है कि उनके हक मारे गए, उनको जो मिलता था कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत वो नहीं मिल रहा, लेकिन सोशल मीडिया पर बेसिर की बातें बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन सोशल मीडिया ने इन सब बातों को कैप्चर कर लिया। हर आदमी, हर नेता के 20-20 FB account चल रहे हैं, हर नेता के 20-20 जो है व्हाट्सएप अकाउंट चल रहे हैं और इंस्टाग्राम और ब्लॉगर चल रहे हैं खुद के, पैरेलल मीडिया उन्होंने स्टार्ट कर लिया। चुनाव में जो बात उनको कहनी है वो अपनी बात कह रहे हैं, अपनी बात सुन रहे हैं, उनके समर्थकों तक जो बात पहुंचानी है वो पहुंचा रहे हैं, लेकिन कम से कम वो मीडिया तक ऑथेंटिक उनको नहीं कह सकते। और जब बातें ऑथेंटिक नहीं होती है तो उसका असर भी कितना होता है आप समझ सकती हैं खुद भी।
चलिए नीरज जी, संयोग जी, आप स्टूडियो में आए, इतनी सार्थक बात की, इसके लिए धन्यवाद। मतदान अभी चालू है, शाम 6 बजे तक आप अपने मत का प्रयोग कर सकते हैं। अपने घर से बाहर निकलिए, मत का प्रयोग कीजिए। सत्ता संग्राम में फिलहाल इतना ही, लेकिन A1TV पे देश और प्रदेश की खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। नमस्कार।